हाई फ्रेंट्स मेरे इस चैनल में आप सभी का स्वागत है मैं अपने इस वीडियो में आज आपको बताऊंगी रेडिमेट डोरी कैसे बनाना है सूट और ब्लाउज के लिए इस तरह का धागा लेना है आपको और धागे को बारे बार फोल करना है दस से बारे फोल कर सकती है और लंबाई अपने अंसार रख सकती है जितना लंबाई आपको डोरी चाहिए उतना लंबाई आप तयार कर सकती है बहुत ही खुपसूरा डोरी बन करके तयार होगा एक बार मेरी वीडियो को लाश्ट तक देखिए तो देखिए मैं धागे को दस बारे वार फोल कर ली हूँ और दो तरह का मैं ली हूँ यहां पर औरेंज और ब्लू कलर का धागा ले ली हूँ देखिए इस तरह से मसीन के चाप जो होता है उसमें मैं फसा ली हूँ जिससे की निकलने ना पाए और उसके बाद हाथ में रख करके देखिए इस तरह से इसको ट्विष्ट करना है देखिए अपनी तरफ से आगे की साइड में जाना है देखिए इस तरह से करते जाईए उसके बाद जब अच्छी तरह से ट्विष्ट हो जाए एठ जाए तो यहां पर लाश्ट में एक गाठ लगाना पड़ेगा आपको जिससे की यह खूले ना इसी तरह से ब्लू वाले को भी करना है उसके बाद इस तरह का कपड़ा ले करके दिखे इस तरह से रगड दीजिए जिससे की अठन जो है वह सही हो जाएगा और लाश्ट में एक गाठ लगानी है देखे इस तरह से इसके बाद आपको कैची लेनी है इस तरह से लपेट करके टायट रख देना है यहां पर फिर आपको जो दूसरा वाला कलर का धागा है इसको भी ऐसे ही कर लेना है ट्विस्ट दोनों तयार हो जाएगा देखे इसको भी इसी में फसाई हूँ और इस तरह से इसको भी आगे की तरफ ही ट्विस्ट करना है देखे इस तरह से आगे की तरफ करते जाना है बहुत ही खुबसूरत डोरी आपकी तयार होने वाली है यहां से देखते रहे वीडियो वीडियो स्कीव करके देखेंगे तुस नहीं समझ में आएगा तो यहां पर देखिए यह हो गया है और यहां पर लाश्ट में इसमें भी गाट मार लगाना है लेकिन उसके पहले आपको कपड़े से इस तरह से घीसना है देखिए इस तरह से रगड़ना है उसके बाद यहां पर गाट लगा देनी है लाश्ट में अब इसको खोल देना है क निकालने के बाद, अब आपको इकठा करना, अब आगे से पीछे की साइड, अपनी तरफ आपको इसको इस तरह से ट्विस्ट करना है, देखिए, पहले अपनी तरफ से आगे जाना था, और आगे से पीछे जाना है, जब दुनों को इकठा करके ट्विस्ट करना है, तो आग मेरी वीडियो कैसी लगी कमेंट में जरूर बताईए वीडियो पसंद आई हो तो लाइक करिए, सेयर करिए और मेरे चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करिए, बेल आइकन प्रेस कर जिससे मेरी सारी वीडियो आप तक असानी से पहुंच सके वीडियो बहुत ज़्यादा मेनज़ करके बनाना पड़ता है आप लोग लाइट करती नहीं है कमेंट में भी नहीं कुछ बताते हैं मुझे कुछ पता नहीं चलता है तो प्लीज कमेंट जरूर करिए अगर आपको कुछ भी पूछना है कुछ भी कहना है तो आप कमेंट में मेरे से पूछ सकते है देखे इतनी सारे डोरियां मैं तयार कर रखी हूँ इस तरह से आप देख सकते हैं कितना खुबसूरा डोरी बन करके तयार हुआ है जिस कलर का आप चाहें इस कलर का इस तरह से डोरी बना सकती है थैंक यू मेरी वीडियो देखने के लिए आप सभी लोगों को